नमस्कान दोस्तों, दोस्ते दिया आपने राजस्तान हाई कोट LDC का फॉर्म अपलाई किया है तो इस वीडियो को अंदे तर लाज तक आपको जरूर देखनी है आज की वीडियो में दोस्तों आपको बताने वाला हूँ कि जो अब आपके पास जो समय बतर है इस समय के अंदर आप किस प्रकार से आपको तैयारी करनी चाहिए जिससे आप पेपर के अंदर अच्छा स्कोर कर सके और अब की बार राजस्तान हाई कोट LDC के अंदर पूर रूप से सलेक्ट हो सके तो उस मुद्दे पे मैं बात करने वाला हूँ एक्जाम आपकी कब लगने जा रही है तो एक्जाम डेट के बारे में भी इस वीडियो में जिक्र करने वाला हूँ लेकिन आज का वीडियो बनाने का मकसद यह है कि जो आप दिन बस रहे हैं जिनकी तैयारी बहुत कम है अब जो दिन बच रहे हैं इनमें तयारी को स्ट्रॉंग कैसे करें अच्छे नंबर कैसे लेके आएं क्योंकि आपको पता होगा दोस्तों पिछली बार जो पेपर लगा था वो पेपर का लेवल क्या था उस हिसाब से मैं आपको बताने वाला हूं कि आकिर अब अंतिम समय में आपको क्या पढ़ना चाहिए और क्या जो अब भड़ेगा वो सलक्सा ले सकता है या नहीं ले सकता सभी मुद्दे पर हम बात करने बाला है तो वीडियो को अंदर तक लाइक जरूर देगे ना चैनल पे पहली बाहर हो तो सस्क्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कर पहले तो दोस्तों मा आपको बता दू अभी तर राजस्तान हाइक ने किसी भी प्रकार्द की एक्जाम डेट के बारे में जिक्र नहीं किया है यह एक्जाम से कम से कम 25 से 30 दिन पहले उनको बताने पड़ता है कि हम भराणी तारिक से exam लेने जा रहे हैं तो जो चाहर से नजर आ रहे हैं कि फरवरी 2023 में आपके exam है वो जाने वाली है तो आपके लिए तो दोस्तो कुछ कबरी है कि आपके पास जो समय बत रहे हैं इस समय के अंदर आपको जो भी आपका सलेबस है जो भी exam pattern है उसको समझना है और जो भी सलेबस है उस सलेबस को पूरी तरह से complete कर लेना है जिससे आप RM से selection ले सको तो यह तो मैंने आपको exam date के बारे में बता दिया कि परिच्छा वो कब होने जा रही है लेकिन आज वीडियो बनाने का मकसद है कि selection कैसे ले दोस्तों मैं आपको बता दू कि जो exam पहले लगा था जो paper leak उने काड उस exam को रद्ध कर दिया गया था उससे paper का level यह दिया आप देखोगे तो आप खुद बोलोगे कि paper का level थोड़ा सा medium level का तो वैसा ही paper दोस्तों अब लगने वाला है क्योंकि यह paper होता है यह paper थोड़ा सा normal आता है इसलिए आता है क्योंकि आजगे typing भी है efficiency test भी है तो जातर बच्चे typing अंदर भार हो जाता है जिसकान से paper का level है वो थोड़ा सा medium रखा जाता है थोड़ा सा दोस्तों सरग रखा जाता है आप paper उठाका देख लेना आपको पता चल जाएगा कि paper में question है वो किस type के पूचे गई थे लेकिन दोस्तों अब मैं आपको बता दू कि आपको तैयारी वो किस प्रकार से करनी है और जो बच्चा अभी भी यह जाग जाता है तब भी वो selection आराम से लेके जा सकता है कोई अभी आपके पास थोड़ा बहुत जो समय इसमें आपको ज़्यादा तो पढ़ना पड़ेगा लेकिन selection आप लेके जा सकते हो स्रीप और स्रीप आपको क्या पढ़ना पड़ेगा दोस्तों राजस्तान जी के हिंदी, इंग्लिस और करंट स्रीप और स्रीप चार चीज आपको फढ़नी पड़ेगी राजस्तान जी के हिंदी, इंग्लिस और करंट जदी आप इनको फढ़ लेकते हो जो मैंने बोल्ड पे लिख दिया है राजस्तान जी के करनड के 50 कुशन आने वाला है हिंदी के 50 कुशन आने वाला है और इंगलीज के भी 50 कुशन आने वाला है टोटल मिलाकर मैं बात कर लूँ तीन सो नमबर लाने पर आप सलेक्ट हो जाओगे उसके भी मैं मात करने वाला हूँ इसी वीडियो में तो वीडियो पूरी जरूर देखना है तो मैंने आपको बता दिया है स्रीफ पोर स्रीफ ये फढ़ते हो तो सलेक्षन आराम से लेकर जाते हो लेकिन सबसे बड़ा मुद्धा आएगा कि कौन से किताब फढ़े दोस्तों मैं आपसे ये कभी भी नहीं बोलूँगा कि फ़लाने किताब खरीदो मार्केट में फ़लाने लेकर किताब आ रही है वो खरीदो जो आप फढ़रे हो बेक आ रहे है मैं हमेशे एकी बात बोलता हूँ जो भी किताब आपके पास सबी किताब उकर दो जो कॉंटेंट होता है वो दोस्तों सेव होता है तो आपको ऐसा निकरना कि जो भी यूटूबर बता रहा है उस किताब वो खरीद के लिए है और कुछ भी नहीं पढ़ा जो भी आपके पास किताब है आपको तयारी इस प्रकार से करनी है कि उस किताम में से यदि कुछन आ जाए तो कुछन आपका गलत नहीं होना चाहिए तो जो भी आपके पास किताब है राजस्तान जी के की भी कोई भी किताब है हिंदी की भी आपके पास कोई भी गाइड है बुक है इंगलीज की भी आपके पास कोई भी गाइड है आप उसको इस तरह से पढ़ो कि आप सलक्सन ले सको और यदि उसके अंदर से कुछन आए तो कुछन आपका गलत नहीं होना चाहिए मैं तो हमेशा यही आप से बोलू माद अब सबसे बड़ा मुद्धा आएगा कि हमको कितने गंटे देने चाहिए दोस्तों मैं आपको बता दू यदि आप र안स्तान जीके को 2 गंटे देते हो हिंदी को भी दो गंटे देति हो इंगलीज को भी दो गंटे देत आ करंट को शीरिभा आप रोजीना लेकिन ज्यादा द्यान आपको फड़नी है कितनी पुरानी पड़े आपकी एग्जाम लगती है उससे कम से कम आठ से नो महिने पीछे कि आपको करन पड़नी पड़ेगी यह तो मैंने आपको यह बता दिया आप सबसे बड़ा मुद्दा यही आएगा कि कितने नंबर वाले क लेके या पर सलेक्सन हो सकता है हमको टारगेट है यह बोगते नंबर रखे चलना चाहिए कि पेपर के अंदर इतने नंबर लाने पड़ेंगे सेलेक्षन के लिए तो आपको पता होगा दोस्तों राजस्तान जी के कैट पचास कुशन आएंगे पचास हैंगे एक कुशन द अब भी आप selection लेके जाने वाले हूँ क्यों कि आगे typing है typing में आपको अच्छे number लाने पड़ेंगे और आप final रूप से select हो जाएंगे और पेपर के अंदर ज्यादा number लेकर आएगा और typing में थोड़े बहुत कम भी number लेकर आया वह भी आप लिया आते हो तो युमा लेना selection लेके जाने वाले हो दोस्तों मैं आपको बता दिये तयारी आपको किस प्रकार से करनी है कितने घंट आपको पढ़ना चाहिए कौन जी बुक के साथ आपको पढ़ने उतरना चाहिए करन आपको कैसे पढ़नी है करने आपको कितनी पुरा